हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी का हमारा फर्स्ट लेसन देखने वाले हैं, मेला। ओके, हिंदी की पुस्तक में सबसे पहले एक मेला का चित्र दिखाया गया है। ओके, तो बच्चों आपको पता है कि मेला क्या होता है? तो मेला क्या होता है? तो जहाँ पे बहुत सारे क्या होती है, दुकानें रहते हैं, घूमने के लिए रहता है, खाने के लिए रहता है। हम्म, वैसा ही यहाँ पे सुंदर सा मेला लगा हुआ है। इस चित्र में हमें क्या क्या दिखाई दे रहा है, चलो देखते हैं। सबसे पहले ये हमें रेल की पटरी दिख रही है। रेल की पटरी, यहाँ के यहाँ पे बच्चों को खेलने वाली ट्रेन दिखाई दे रही है और ये उसका इंजन भी यहाँ पे दिख रहा है। इसके बाद यहाँ पे देखो, ये यहाँ पे दो गाड़ियाँ दिख रही है। ये दमकल की गाड़ियाँ है। अगर कुछ आग वगैरह लग जाती है तो तुरंत आग बुझाने का काम ये लोग करते हैं। कौन? ये दमकल वाले लोग ये आग बुझाने का काम करते हैं। इधर एक हमें देखो यहाँ पे सहायता कक्ष दिखाई दे रहा है। अगर किसी को हेल्प की ज़रूरत पड़े तो यहाँ पे हेल्प की जाती है। अब यहाँ पे देखो, ये जो बड़ा चक्र आपको दिखाई दे रहा है, इसको क्या बोलते हैं? हिंडोला। ये हिंडोला बहुत बड़ा होता है। इसमें बहुत सारे बच्चे बैठे हैं, आपको दिख रहे हैं ना। इसके बाद ये है, देखो यहाँ पे ये क्या है, चक्री गाड़ी या फिर उसको हम घूमने वाली घोड़ा गाड़ी भी बोलते हैं। इसमें भी क्या है, बच्चे बैठे हैं और आनंद ले रहे हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक क्या है, सुरक्षा चौकी हमें दिख रही है। उसके बाहर एक कौन है, चौकीदार बैठा है। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आए, कुछ चोरी हो गई, कुछ गुम हो गया, तो ये चौकीदार उनकी मदद करता है। उसके बाद यहाँ पे एक गुब्बारे वाला आपको दिख रहा है, ये क्या कर रहा है, गुब्बारे बेच रहा है। यहाँ पे देखो कुछ खिलौने की दुकान है, वह कुछ बच्चे वहाँ पे खिलौने खरीद रहे हैं, है ना। उसके बाद यहाँ पे देखो एक चाट वाला है, है ना, वो चाट बेच रहा है और कुछ बच्चे उससे चाट लेकर खा मजे से खा रहे हैं, है ना। उसके बाद यहाँ पे देखो पीने के पानी को रखा गया है। यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, ये पीने का पानी यहाँ पे रखा गया है। उसके ऊपर क्या लिखा है, बूंद बूंद पानी बचाओ। तो यहाँ पे पानी का महत्व बताया गया है। यहाँ पर एक नेमबाजी वाला है, ये देखो, है ना? ये कौन सा गेम है? नेमबाजी वाला। वहाँ पर बच्चे और कुछ लोग नेमबाजी का खेल खेल रहे हैं। मेले में जगह जगह कूड़ेदान रखे गए हैं। देखो ये यहाँ पे है, ये यहाँ पे है। कूड़ेदान किस लिए रखते हैं? कचरा डालने के लिए, है ना? तो इस तरह पूरे मेले का दृश्य दिखाई दे रहा है। तो इसे आप लिखने का प्रयास करें।